ठेले वाली रोल कट malaikulfi बनाने के लिए सबसे पहले हम एक आयरन की कढ़ाई लेंगे। आप इसमें आयरन की कढ़ाई का ही इस्तेमाल करें क्योंकि दूध को हमें काफ़ी देर तक उबालना है। और अब हम इसमें डाल रहे हैं एक लीटर दूध। दूध को हमें अच्छे से उबाल लेना है। और अब हम इसमें डाल रहे हैं एक बोल फ्रेश मलाई और इसे भी अच्छे से मिला लेंगे। दूध को हमें तब तक उबालना है जब तक ये दूध जो है वो क्वांटिटी में आधा ना हो जाए। इस kulfi को बनाने के लिए हम मावा या मिल्क पाउडर का यूज़ नहीं करेंगे। और आप यकीन मानिए जो इसका टेस्ट होता है ना वो बिल्कुल जो ठेले पर रोल कट malaikulfi बनती है बिल्कुल वैसा ही आएगा। दूध को उबालते हुए हमें पाँच मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं कि इसमें अच्छे से उबाल आ गया है। अब हम गैस की फ्लेम को धीमा कर देंगे और इसे तब तक उबालेंगे जब तक ये अपनी क्वांटिटी से हाफ़ ना हो जाए। और अब हम इसे बार बार नहीं चलाएंगे, बीच बीच में एक दो बार इसे चलाते रहें। अब हम एक मिक्सिंग जार लेंगे और इसमें हम डाल रहे हैं बीस से पच्चीस काजू और बादाम। काजू और बादाम को मैंने आधा घंटे के लिए गुनगुने पानी में भिगो कर रखा और फिर बादाम के छिलकों को मैंने हटा लिया है। और अब हम इसमें थोड़ा सा दूध डालकर इसे बारीक पीस लेंगे। ये देखिए, इसे हमने बारीक पीस कर तैयार कर लिया है। अब हम इसे उबलते हुए दूध में डाल देंगे। काजू और बादाम का पेस्ट डालने के बाद दूध को एक बार अच्छे से चला लें ताकि ये पेस्ट जो है वो दूध में अच्छे से मिल जाए। दूध को गाढ़ा होने में अभी समय लगेगा। आइए तब तक हम इसके लिए कैरामल बना लेते हैं। इसके लिए मैंने एक फ्राइंग पैन लिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ एक बोल शक्कर। शक्कर को आप इसमें अच्छे से फैला लें। कैरामल को बनाने के लिए हमें दो तीन चीज़ों का ध्यान रखना है। एक तो ये कि गैस की फ्लेम को हमें धीमा रखना है और दूसरा कि आप शक्कर को बिल्कुल भी ना चलाएं। और थोड़ी समय में ही आप देखेंगे कि ये थोड़ी-थोड़ी मेल्ट होने लगेगी। ये देखिए, थोड़ी-थोड़ी शक्कर जो है वो मेल्ट होने लगी है और इस स्टेज पर हम इसे हल्का सा चला लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं चलाना है हमें, बस ऊपर नीचे हल्का सा इसे कर लें। और आप देख सकते हैं कि कैरामल जो है वो बनने लगा है। अब हम इसे एक बार अच्छे से मिला लेंगे। जब भी आप किसी भी रेसिपी के लिए कैरामल बना रहे हों तो आप गैस की फ्लेम को हमेशा धीमा रखें, नहीं तो ये जल जाता है। और ये देखिए, कैरामल बनकर तैयार है। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे उबलते हुए दूध में बहुत ही ध्यान से धीरे-धीरे इसे डाल लेंगे।
ये देखिए, कैरामल को डालते ही दूध में एकदम से उबाल और तेज़ी से आने लगा है। इस स्टेज पर गैस की फ्लेम को आप धीमा कर दें। कैरामल को दूध में डालने के बाद आप देखेंगे कि इसमें थोड़ी-थोड़ी गुठलियाँ पड़ गई हैं, पर कोई दिक्कत नहीं है। जैसे जैसे हम दूध को उबालेंगे ये अपने आप ही घुलती चली जाएंगी। और अब हमने एक बोल में लिया है दो चम्मच कॉर्नफ्लावर और इसमें हम थोड़ा सा दूध डालकर इसका एक घोल तैयार कर लेंगे। ये देखिए, घोल बनाकर हमने तैयार कर लिया है और अब हम इसे उबलते हुए दूध में डाल देंगे और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। कॉर्नफ्लावर को दूध में डालने के बाद भी गुठलियाँ पड़ सकती हैं, पर कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि मिक्सचर को ठंडा होने के बाद हम इसे एक बार मिक्सी में अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे तो कोई भी गुठलियाँ हों वो बिल्कुल भी नहीं रहेंगी। और अब हम इसे स्टेज पर डाल रहे हैं इलायची पाउडर और इलायची पाउडर डालने के बाद भी इसे एक बार अच्छे से मिला लें। अब हम दूध को सिर्फ दो मिनट तक और पकाएंगे। दो मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं कि दूध अच्छे से गाढ़ा हो गया है। इस स्टेज पर हम गैस बंद कर देंगे और इसे एक से दो मिनट तक और चलाएंगे ताकि ये जले ना। और अब हम इसे आधा घंटे के लिए ठंडा होने के लिए रखेंगे। दूध अच्छे से ठंडा हो गया था और अब हमने इसे एक मिक्सिंग जार में डाल लिया है और इसे हम अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। ये देखिए, इसे हमने अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। और अब हम इस तरह से दो बर्तन लेंगे जिनमें हमें kulfi को जमाना है और इसमें हम इस गाढ़े दूध को डाल देंगे। और अब हम इन्हें कवर करेंगे और इन्हें दस से बारह घंटे के लिए डीप फ्रीज़र में रखेंगे ताकि ये अच्छे से जम जाएं। बारह घंटे हो चुके हैं और आइए हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए, जो malaikulfi है वो अच्छे से जम चुकी है। अब हम चाकू की हेल्प से इस kulfi को एक प्लेट में निकाल लेंगे और अब हम इसके पीसेस कट कर लेंगे। रोल काफ़ी बड़ा है इसलिए मैंने जो इसके पीसेस कट किए हैं वो हाफ हाफ किए हैं। malaikulfi को मैंने मिट्टी के बर्तन में सर्व किया है और अब हम इसे बारीक कटे हुए पिस्ता से गार्निश कर लेंगे। और ये देखिए, ठेले वाली रोल कट malaikulfi बनकर तैयार है। और अब हम इस पर रखते हैं एक तुलसी का पत्ता, क्योंकि हमारे ठाकुर जी का भोग बिना तुलसी के नहीं लगता है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।